हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं कि Steering Ratio क्या होता है। देखिए, जब भी हम स्टीयरिंग को टर्न करते हैं तो हमारे व्हील्स मूव करते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पे। तो देखिए, यहाँ पे स्टीयरिंग को अगर रोटेट करता हूँ, ये देखिए, अगर मैं 180 डिग्री रोटेट करता हूँ तो आप देखिए साथ साथ व्हील्स जो हैं वो टर्न कर रहे हैं। तो ये अगर 180 डिग्री कर रहे हैं तो वो कितने डिग्री कर रहे हैं, ये आपस में जो रेशियो है इसी को Steering Ratio बोलते हैं कि हमने जितना स्टीयरिंग मूव किया और हमारे व्हील कितने टर्न किए, कितने डिग्री टर्न किए, इसको हम Steering Ratio बोलते हैं। अब मैं देखिए 360 डिग्री मूव करता हूं, ये देखिए ये 360 डिग्री हो गया। अभी आगे देखो 180 और कर दिया, ये देखो तो 180 पूरा जा नहीं रहा है, तो यहां तक जा रहा है ये, तो ऑलमोस्ट जो है वो 150 डिग्री के आसपास गया है। ओके, तो मेरे पास क्या है कि ये इतना मूव करने पे मेरे जो व्हील्स हैं कितने डिग्री पे टर्न कर रहे हैं, इसी को Steering Ratio बोलते हैं। तो देखिए लाइट व्हीकल्स जो होते हैं उसमें Steering Ratio लो रखते हैं, क्योंकि देखिए हमारे पास क्या है कि इस स्टीयरिंग को हम कम मूव करें और हमारे व्हील्स मूव हो जाएं। मतलब अगर हम इसको 20 डिग्री मूव करें और वो 1 डिग्री मूव कर जाए तो ये Steering Ratio लो हो गया। लेकिन हम हाई Steering Ratio रखते हैं, जैसे कि हाई जो हैवी व्हीकल्स होते हैं, जैसे कि ट्रक है, बस है, उसमें हमारे पास देखोगे तो स्टीयरिंग जो है आप 30 डिग्री 40 डिग्री मूव करोगे तब वो 1 डिग्री मूव करेगा। तो वो ऐसा इसलिए रखते हैं कि हमारे पास अगर मान लीजिए ट्रक वगैरह है तो उसमें अगर हल्का सा भी टर्न दे दें, ऐसे टर्न कर दें, तो वो क्या करेगा, व्हील बहुत ज़्यादा अनबैलेंस हो जाएगा। तो हम ऐसा चाहते नहीं है कि ऐसा हो, तो इसलिए हम क्या कर देते हैं, हाई Steering Ratio रखते हैं हैवी व्हीकल्स में और लो Steering Ratio रखते हैं लाइट व्हीकल्स में। I hope कि ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अगर समझ आ गई है तो एक बार लाइक का बटन दबा दो यार, और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को, और इसी तरह की वीडियोस आती रहेंगी आपके पास। Thank you so much.